मारुति की ब्रांड ऑल्टो कार शुरू से ही सफल कार रही है। सितंबर 2000 में पहली बार आने वाली कार भारतीय लोगों को काफ़ी पसंद आई थी। तब से अब तक ऑल्टो के कई वर्जन आए और सभी को ग्राहकों ने पसंद किया। नई आई कार में आपको 24.7 प्रति लीटर का मिलता है, जो पिछली ऑल्टो के 10 से करीब 15 फ़ीसदी अधिक है। कार का सीएनजी वेरिएंट प्रति किलो बत्तीस दशमलव छब्बीस किलोमीटर की माइलेज देता है। इस कार के बारे में वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं तो वीडियो को अंत तक देखना मत भूलिएगा। आगे बढ़ने से पहले हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। इस कार के इंटीरियर और एक्सटीरियर में फ्री फ्लोइंग कर्व पर खास ध्यान दिया गया है। कार के इंटीरियर को स्पेशियस लुक के साथ प्रीमियम टच वाला बनाया गया है। डुअल टोन टेक्सचर से लुक को प्रीमियम किया गया है। पिछली ऑल्टो कार के 10 से ये 15 mm ऊंची होने के साथ 15 mm चौड़ी भी है। कार की लंबाई पिछली से 75 mm कम है, लेकिन ये कमी इंजन के हिस्से में ही समाहित कर दी गई है, जिससे भीतर की जगह में कमी ना हो पाए। इंजन की बात करें तो मारुति अल्टो के टेन में बी एस फोर नौ सौ अट्ठानवे C C K ten B petrol engine लगा है। सड़सठ बी एच पी का पावर और 90 एनएम का टार्क देता है। ये इंजन फाइव स्पीड मैनुअल और five speed A M T gear box के ऑप्शन में साथ आती है। इतना ही नहीं, ये कार सीएनजी वर्जन में भी उपलब्ध है। पेट्रोल मोड पर यह कार तेईस दशमलव पिचानवे के एम पी एल की माइलेज देती है, जबकि सीएनजी मोड पर यह कार बत्तीस दशमलव छब्बीस किलोमीटर पर केजी की माइलेज देती है। परफॉर्मेंस के मामले में ऑल्टो के टेन एक जबरदस्त कार के रूप में जानी जाती है। VXI और VXI प्लस मॉडल में front power window, central door locking, audio system है। मारुति सुजुकी ऑल्टो के टेन को नए सेफ्टी फीचर्स जैसे ईबीडी के साथ ABS, driver airbag, reverse parking sensor, speed alert system और ड्राइवर और पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट रिमाइंडर के साथ अपडेट किया गया है। आपके लिए यह जानना जरूरी है कि इसकी बिक्री कंपनी द्वारा बंद कर दी गई है। कुछ जगहों पर अभी भी इसका सेकंड हैंड वर्जन मिल रहा है, तो अगर आप भी एक सेकंड हैंड कार लेने के बारे में सोच रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प रहेगा। इस कार के सेकंड हैंड वर्जन की कीमत तीन लाख रुपए है। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी। जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।